हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ अमित और आप सभी का अपने यूटीव चैलल में हर्दिक स्वागत करता हूँ दोस्तों मैं आपको आज बताने वाला हूँ जमसेदपूर के 10 ऐसे ब्यूटिफूल प्लेसे जहां आप गूमने जा सकते हैं और जहां और आपको घूम के एक सांत्य की अनुबती होगी दोस्तों आज जो जगह में आपको बताने वाला हूँ यह जमसेदपूर के 15 किलोमेटर के दारे में है 15 किलोमेटर के जो भी दारे में आएगा वहन सारे प्लेस के मैं बताऊंगा बेस्ट प्लेसे के बारे में जिसे देखकर आपको बहुत अच्छा फी होने वाला है तो दोस्तों बिना समय का वाय आई यह सुरू करते हैं आज का यह वीडियो दोस्तों जुबली पार्क चमसितपूर का बहुत ही फिमस पार्क है यहां पार्क 1958 में खोला गया था जो की टाटा चमसितपूर वासियो को एक गिफ्ट था इस पार्क में आप सभी के मनोरंजन के लिए बहुत सारी चीजे हैं दोस्तों यहां पे आपको रोज गार्डेन देखने को मिल जाएगा साथ ही साथ आप यहां जैनती सरोवर का भी आनंद उठा सकते हैं यहां पे बच्चों के खेल देखने के लिए चिलेण पार्ग भी है और साती सात लेजर खो कबिया आनंद ले सकते हैं दोस्तों यह पार्ग बहुत ही खूब सूरत है और यहां का जो वाता वरान बहुत ही कुष्णुमा है यहां आकर आपको अपने परिवार के साथ, family के साथ, अपने loved ones के साथ आकर बहुत ही अच्छा लगेगा दूसरे नंबर पर है दोस्तो, जूलोजीकल पार्क इस जू में आपको पच्छियों के डिफरेंट डिफरेंट प्रजातियों, सेथ, चीते, जिराफ और भी बहुत सारे जानवर देखने को मिल जाते हैं साथ ही यहाँ पर आप सफारी का भी मचा ले सकते हैं अगर आप जूलोजीकल पार्क में जाते हैं तो यहाँ से आप जैनती सरोवर में वोटिंग भी कर सकते हैं दोस्तों यह इंटरकनेक्ट है जूलोजीकल पार्क के साथ, वहाँ वोटिंग का भी लुफ्त उठा सकते हैं और अंदर में खाने पीने की भी बहुत सारी सुधाय उपलब्द है आप उनका भी लुफ्त उठा सकते हैं तीसी नमबर पे हैं दोस्तों निक्को जूली एमोजमेंट पार्क भी जूली पार्क के समीपी स्तित है यहां बड़ों और बच्चों सभी के खेलने के लिए अच्छी वेवस्ता है यहां वाटर कोस्टर, वाटर पार्क के साथ साथ बुल राइडिंग, बोटिंग और कई तरीकों की मनरणिन की चीजे यहां उपलब्द है आप इन सभी का मज़ा ले सकते हैं और अपने पूरा दिन मस्ती के साथ बिता सकते हैं फोट नंबर में हैं दोस्तो दल्मा वाइललाइब सेंचूरी दल्मा वाइललाइब सेंचूरी चमसेत्पू सिटी से 13 किलोमेटर पर इस्थित है इसका इन्विग्रेशन मिस्टर संजे गांधी द्वारा सर 1975 में किया गया था दोस्तो यह एनस 33 में स्थित है यहां आकर आपको अपार सांती की अनुबती होगी यहां आपको रिसोर्ट भी मिल जाएगा जहां आप ठायर सकते हैं और अपना टाइम स्पेंट कर सकते हैं दल्मा पहाड के उपर एक प्राचिन सिब मंदिर है जिनके दर्सन के लिए लोग दूसरे स्टेट से भी आते हैं यहां पे दोस्तों सिवरात्री और सावन में काफी भीड होती है और अगर आप यहां आना चाहते हैं तो यहां आप सावन और सिवरात्री में भी आ सकते हैं और अगर आप नेचर का मज़ा लेना चाहते हैं, आप नेचर लवर हैं, तो आप कभी भी यहां आएं, आपको बहुत ही सुख और सांती का अनुबह होगा तलमा के टॉप से पूरे जमसेदपूर सहर का व्यूव आप ले सकते हैं, जो की बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही प्यारा लगता है दोस्तो मेरे पाँचवे नमबर पे है दिमना लेक, यहां लेक दोस्तो एक बहुत ही खुबसूरत प्लेस है, जहां आप अपने फ्रेंड्स, फैमली एंड लवववन्स के साथ अपना ब्यूटिफुल टाइम स्पेंड कर सकते हैं यहां लेक जमसेदपुर से 5 किलोमेटर दूर है, यहां एक पिकनिक स्पोट भी है, और यहां दिसंबर जनवरी के महिने में भारी मातरा में लोग पिकनिक मनाने आते हैं, यहां आप अद्भुद नजारों के साथ साथ वोटिंग का भी मजा ले सकते हैं यहां लेक दल्मा हिल्स के किनारे बसा हुआ है, और यहां पहाडों का भी नजारा देखने में बहुत ही अच्छा लगता है छटे नमबर पे जो है वो है हुटको लेक, यहां लेक जमसेदपूर के टेलको कॉलनी में इस्थित है यहां लेक उन लोगों के लिए काफी सही जगा है, जिनको प्रकिर्ती से प्रेम है हुटको लेक में पार्क और जील का संगम मन को मोह लेता है और पहाली के उपर से पूरे सहर का नजारा देखने में बहुत ही अद्भूद लगता है दोस्तो साथवे नमबर पे है भाटिया पार्क, यहां पार्क कदमा में स्थित है इस पार्क में बच्चों के खेलने के लिए मैदान वा पार्क की वेवस्ता है यहां पार्क खरकई नदी की किनारे पर बना हुआ है जो जुसको द्वारा संचालित किया जाता है और काफी वेल मेंटेन है दोस्तो जो की एक बहुत बड़ी वज़ा है टूरिस्ट अट्रेक्शन की हमारे आठवे नमबर पे है थीम पार्क यहां पार्क दोस्तो हुटको लेक के सामने स्थित है जो की काफी बड़े एरिया में फैला हुआ है यहां पार्क पिक्निक के लिए खास फिमस है यहां के टॉप टावर से आप पूरे जमसित्पूर सहर का विव ले सकते हैं जो की बहुत ही मनमोहत है और नौवे नमबर पे दोस्तो कोई पार्क नहीं है यह है एक साई बावा का टेंपल हाँ दोस्तो यहां टेंपल यह चेरिया में स्थित है यहां साई टेंपल जमसित्पूर का बहुत ही फेमस साई टेंपल है यहां दोस्तो 0.75 एकर्स में बना हुआ है जो की बहुत ही अद्बुद है यहां लोग हजारों की संख्या में दर्शन के लिए आते हैं और यहां आकर आपको एक सांति की अनुवती होती है दोस्तों दस्वे नंबर पे है भूनेश्वरी टेंपल यहां टेंपल दोस्तों एक बहुत ही आकरसक टेंपल है यहां लोग दूर दूर से इस टेंपल की कला कृतियों को देखनी के लिए आते हैं यहां टेंपल बहुत ही प्राचिन टेंपल है दोस्तों यहां टेल को में स्थित है जहां आप बस, आटो और अपने वेकल से भी आ सकते हैं यहां जमसितपूर के सबसे उचे स्थान पर इस थित है और यहां से आपको जमसितपूर सहर का नजारा बहुत ही आकरसक लगता है दोस्तों यह थे पूर के 10 प्लेसे तो दोस्तों कैसा लगा आपको यह वीडियो अगर अच्छा लगा तो मेरे इस वीडियो को लाइक जरू कीजिएगा और हाँ दोस्तों कमेंट करके भी मुझे जरू से बताईएगा ताकि मुझे पता चले कि आप लोगों को यह वीडियो कैसा लगा और हाँ दोस्तों इस बार मैंने 15 किलोमेटर के अंदर का जो प्लेसेस था उसके बारे में आपको बताया अपने नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा जो की 50 किलोमेटर जो यह 10 प्लेसेस है इसको छोड़ कर जो 50 km के दाइरे में जो places आते हैं उनके बारे मैं आपको बताऊंगा जहां से आप घूमने जा सकते हैं जमसितपूर में राते हो या फिर अगर जमसितपूर आप आते हो तो उस जगे पर घूमने जा सकते हो तो दोस्तो अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सस्क्राइब कर ले और हाँ दोस्तो नोटिफिकेशन बेल भी दवा दे ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अप्लोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहा तक तक के लिए दोस्तो टेक क्यार बाई बाई